हेलो फ्रेंड्स, मेरे channel easy way of learning में आपका स्वागत है। मैं शशि। आज हम पढ़ेंगे वर्कशीट नंबर 51 हिंदी कबीर शब्द के पुनरावृत्ति करनी है हमें, यानी रिवीजन करनी है। प्यारो बच्चों, इस वर्ष के संशोधित पाठ्यक्रम के अनुसार काव्य खंड के सभी पाठ्य पिछले कार्यपत्रक में आ चुके हैं। जैसा कि आप जानते हैं, सप्ताह का दूसरा कार्यपत्र काव्य खंड आधारित होता है। इस कार्यपत्र में हम पुनरावृत्ति आधारित कार्यपत्रक आरंभ करेंगे, यानी कि अब हमें रिवीजन करनी है। और कौन से हम पढ़ रहे हैं आज? शब्द के बारे में, जो कि संत कबीर दास जी के हैं। तो इसमें क्या है, शब्द पद देखते हैं। मोको कहाँ ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास में, ना मैं देवल ना मैं मस्जिद, ना काबे कैलाश में, ना तो कोने क्रिया कर्म में, ना योग बैराग में, खोजी होए तो तुरंते मिले पल भर की तलाश में, कहे कबीर सुनो भाई साधो सब श्वासों की श्वास में। चलिए, इसका मतलब क्या है जो हम समझते हैं। प्रस्तुत शब्द में कबीर जी का कहना है कि ईश्वर कहाँ है जो तुम उन्हें ढूंढ रहे हो। मैं जहाँ हूँ तुम मुझे वहाँ ही नहीं खोज रहे हो, बल्कि तुम मंदिर मस्जिद में खोज रहे हो। ईश्वर किसी स्थान विशेष का नहीं है, वह तो किसी इस सृष्टि के हर कण कण में व्याप्त है। ना तो मैं मंदिर में हूँ, ना तो मैं मस्जिद में हूँ, ना तो मैं काबे में हूँ, ना तो मैं कैलाश में हूँ। तो भगवान है कहाँ? भगवान हर कण कण में है। किसी विशेष क्रिया कर्म या वैराग्य धारण करने से मुझे नहीं पाया जा सकता। यदि मुझे यदि कोई खोजने वाला हो तो मैं तुरंत ही मिल जाऊंगा पल भर की तलाश में, क्योंकि मैं प्रत्येक की सांस में मौजूद हूँ। तुम अंदर ढूंढो तो मैं अंदर ही हूँ। यानी कि भगवान जो है हर जगह में मौजूद है, चाहे वो हमारे अंदर हो, चाहे वो हमारे बाहर हो, चाहे इस हवा में हो, चाहे पानी में हो, यानी भगवान हर जगह है। चलिए ऐसे क्वेश्चन पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, मनुष्य ईश्वर को कहाँ कहाँ ढूंढता फिरता है? तो इसका आंसर है, मनुष्य ईश्वर को मंदिर, मस्जिद, काबा व कैलाश जैसे स्थानों पर ढूंढता फिरता है। दूसरा क्वेश्चन है, कबीर ने ईश्वर प्राप्ति के लिए किन किन प्रचलित विश्वासों का खंडन किया है? कौन कौन से विचारों का खंडन किया है उन्होंने? कबीर दास जी कहते हैं कि झूठे आडंबर अथवा किसी विशेष क्रियाक्रम से वैराग्य या वैराग्य के धारण करने से ईश्वर की प्राप्ति नहीं होती, ये सब व्यर्थ की बातें हैं। तीसरा, कबीर दास जी के अनुसार ईश्वर हमें कहाँ मिलेंगे? कबीर दास जी के अनुसार क्या भगवान हमें कहाँ मिलेंगे? तो कबीर दास जी के अनुसार ईश्वर प्रत्येक व्यक्ति में है, वह प्रत्येक की सांस में मौजूद है। अपने अंतर मन में ईश्वर को ढूंढने के लिए कहते हैं। भगवान कहते हैं कि अगर भगवान को ढूंढना है तो अंतर मन में ढूंढिए, वहां पे भगवान जरूर मिलेंगे। आ, इसका फोर्थ क्वेश्चन है, कबीर दास जी ने ईश्वर को सब श्वासों की श्वास में क्यों कहा है? ऐसा क्यों कहा है कि भगवान सबकी सांस में है? तो सब श्वासों की श्वास में अर्थात ईश्वर सभी मनुष्य के श्वास में है, अर्थात मनुष्य के भीतर ही ईश्वर है, वो कभी भी तुमसे दूर नहीं है। जब भी चाहोगे भगवान तुम्हें सामने मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आए, उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.